मानने उदित राज ने जो इतनी बड़ी रैली की है उसी को अटेंड करने के लिए हम यहां आए हैं तो आज तो महिला हैं वो पढ़ लिख गई हैं और सभी युवा लोग पढ़ लिख रहे हैं तो आज आरेक्षंड के क्या जोज पढ़ी है महिलाएं शिक्षित हैं महिलाएं पुर्षों से किसी विक्षेतर में कम नहीं है बट उनको वो मान और समान नहीं मिल रहा जो उनको मिलना चाहिए शिक्षिया के अंदर कोई कमी नहीं है और उनके अंदर गुनों की भी कमी नहीं है लेकिन आज सर्विस के मामले में मैं हर्याना की अगर बात करूँ तो हर्याना में आज से 89 के अंदर 4 लाग पोस्ट थी लेकिन आज जो जो ढ़ाइलाग पोस्ट रहेगी डेर्ड लाग पोस्टों को उड़ा दिया गया है सरकारी जो सेक्टर है उसको खतम किया जा रहा है नीजी सेक्टर आ रहा है और नीजी सेक्टर के अंदर रक्षन नहीं है महिलाई कहां एड़स्ट होंगी पहले महिलाओं का कोटा अलग होता था जब कोई लिस्ट निकलती थी सर्विस के लिए तो पुर्षों के इतनी सीट और महिलाओं के इतनी सीट उसको खतम कर दिया गया है लेकिन हम आज इस मंच के माध्यम से उधित राजी से भी हम इस पात पर डिसकस करेंगे कि महिलाओं का अलग कोटा हो और उस महिलाओं के अलग कोटे के अंदर धलित महिलाओं का अलग कोटा नहीं है और जो नेता होते हैं या मुक्य मंत्री होते हैं प्रदान मंत्री होते हैं वाइदे करते हैं कि हम महिलाओ के लिए करेंगे आज महिला वो सुरक्षित नहीं है मेरी बास सुनो कि आज महिलाएं सुरक्षित नहीं है क्योंकि राज नेता जब वाइदे करते हैं उनका जो घोशना पत्र होता है वो घोशना पत्र में बड़े-बड़े वाइदे दिखा देते हैं महिलाएं में उसको मलब पूरा नहीं करता और यहां में बड़ी दिक्कत आती है जो उनका घोशना पत्र होता है उसमें जो वाइदे किये जाते हैं उन वाइदों पर वो नेता खरे नहीं उतरते केवल मातर वोट लेकर और विधानसभा या लोकसभा में जाने तक ही वो सीमित होते हैं उसके बाद मुद्दे बहुत कम उठाते हैं मैं मानिया उधित राजी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं इन्होंने 97 के अंदर जो पांच विधायक जो हमारे अरक्षन के और अरक्षन बचाने के लिए यह इतनी बड़ी रैली करनी पड़ी और आज हमारा समाज इकत्रित हो रहा है आज क्योंकि अगर आज हम यह लड़ाई नहीं लड़ेंगे तो हमारी आने वर जनरेशन जो हमें कोसेगी कि आपने हमारे लिए क्या कि आप महीलाओं के लिए क् अरक्षन महीलाओं का अलग से हो और उस अलग महीलाओं के अरक्षन के अंदर दलित महीलाओं का अरक्षन लग से होना चाहिए